Hello friend, this is Vihaan. Ayush Vibhag Ayurvedic फार्मासिस्ट post code 1025। Important questions discuss करेंगे क्योंकि आज से हमारी previous based question series start होने जा रही है। इन क्वेश्चंस के माध्यम से आपको टॉपिक, सब टॉपिक और एडवांस लेवल बताया जाएगा। लेकिन अगर अभी तक आपने आयुष विभाग आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट पोस्ट कोड 1025 के लिए क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किए तो जल्दी से कर लेना, क्योंकि इसमें आपको वीडियो कोर्स क्लास मिलेगी जीके की, जिसे आप अपने टाइम के अकॉर्डिंग जहां पे भी जितनी बार आप अटेंड कर सकते हैं, क्योंकि यही सबसे बेस्ट तरीका होता है एग्जाम को क्रैक करने का। और इसमें आपको कंप्लीट आयुर्वेदिक के एमसीक्यूज मिल रहे हैं, और इतना ही नहीं, ऐसे एमसीक्यूज आपको मिलेंगे आयुर्वेदिक के 100% रिटर्न में। आपको मैं यहाँ पर चैलेंज कर सकता हूँ, गारंटी दे सकता हूँ कि यहाँ से क्वेश्चंस आपके लिए इनफ होंगे, क्योंकि हम यहाँ पर previous based question series, topic wise questions और मॉडल टेस्ट पेपर सब कुछ कवर आपका यहाँ पर करवा देंगे। और इतना ही नहीं, notes MCQs, GK based MCQs, previous papers, analysis MCQs, complete subjects के साथ रिपीटेड और स्पेशल एक्सपेक्टेड एडिशंस भी आपको इसमें मिलेगा। क्या ये सब कुछ करने के बाद, देखने के बाद क्या आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अभी तक भी आपके टेस्ट अधूरे हैं, क्योंकि एक्सपर्ट्स और टॉपर्स का मानना यह है कि जब तक आपने daily test, mock test, short test, graph test, important test, updated test, weekly test, monthly test, HPSSC test और ओएमआर शीट टेस्ट अटेंड नहीं किए तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम हो सकती है मेरिट लिस्ट में। ठीक है, तो ये सारी चीजें आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएंगी। यहाँ पर इस नंबर पर जल्दी से व्हाट्सएप कर लीजिए और ये सारी चीजें आप ले लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम पहला क्वेश्चन की डिस्कस करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the meaning of रस इन रस शास्त्र, यानी कि रस शास्त्र में रस का अर्थ क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से देखिए, क्या ये रस सिंदूर है, जड़ी बूटियों का स्वरस है, पारद है या फिर षड रस है। जल्दी से देखिए, जल्दी से इसका सही आंसर क्या होगा। फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा पारद। ठीक है, रस शास्त्र में रस का अर्थ याद रख लेना, पारद है, यहां पर रस सिंदूर नहीं है। ठीक है, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने इसका सही आंसर क्या किया था, रस सिंदूर, जबकि इसका सही आंसर पारद है। नेक्स्ट हम यहां पर देखेंगे, एक औषध की मात्रा एक रत्ती दिन में दो बार है। ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को, एक औषध की मात्रा एक रत्ती दिन में दो बार है, उसकी दस दिन की मात्रा कितनी देनी होगी, बताइए। फ्रेंड्स, सिंपल सा सवाल है और इसका मैंने बहुत अच्छे से आपको पहले भी डिस्क्राइब बताया था, इसकी मैंने कैलकुलेशंस करने भी आपको मैंने बताई थी। ठीक है, अगर प्रीवियस वीडियोस नहीं देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका लॉस यहाँ पर हो रहा है। बताइए इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा डी ऑप्शन, 2.5 ग्राम। एक औषध की मात्रा एक रति दिन में दो बार है, उसकी 10 दिन की कितनी मात्रा देनी होगी, यानी कि उस पेशेंट को कितनी मात्रा देनी होगी, 2.5 ग्राम। अब मुझे यहाँ पर एक कमेंट कर दीजिए कि एक रति में कितने ग्राम होते हैं, जल्दी से बता दीजिए। और क्योंकि मैंने यह आपको सारी चीजें पहले भी बता के रखी है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, पुनरुज्जीवन का एबीसी है, यानी कि रेस्पिरेशंस यहाँ पर एबीसी का पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Arm bone and circulations, airway breathing and contusion, airway breathing and circulations, arm bone and cranium head. जल्दी से बताइए, जल्दी से फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि airway breathing and circulations. ABC देखिए, एबीसी का जो पुनर्जीवन है, सर्कुलेशंस है, वो आपका क्या है, एयरवे ब्रीथिंग एंड सर्कुलेशंस है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, नेक्स्ट यहाँ पे है जीएमपी। जीएमपी क्या है? क्या ये गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस है, ग्रेट मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस है, ग्रेट मैन्युफैक्चरिंग पावर है, या फिर नन? जल्दी से देखिए जीएमपी का, इसकी फुल फॉर्म डायरेक्ट आपके एग्जामिनर ने पूछी है। जीएमपी का जो आपका सही आंसर होगा गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस, ठीक है, option number A is the right answer. Clear. HAMIRPUR board आपका एग्जाम लेगा। अगर अभी तक भी आपके टॉपिक सब टॉपिक एमसीक्यूज क्लियर नहीं है, या फिर कहीं पर भी आपको लग रहा है कि मुझे एक्सपर्ट्स की राय लेनी चाहिए, सिंपली व्हाट्सएप कर लेना। आयुर्वेदिक औषध राजपत्र के अनुसार आष्टावरिष्ट की सर्विता अवधि यानी कि शेल्फ लाइफ कितनी है? दो साल है, तीन साल है, पांच साल है, या फिर दस साल है? यहाँ पर बात हो रही है अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिक औषध राजपत्र what is the shelf life of आष्टावरित, बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दस साल। फ्रेंड्स इसकी जो शेल्फ लाइफ है, ठीक है, दस साल है। क्लियर। आष्टावरिष्ट की जो सबरीयता अवधि है, ठीक है, जो आपकी आयुर्वेदिक औषध राजपत्र, ठीक है, ये याद रखना ना, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदिक औषध राजपत्र, ठीक है, what is the shelf life of आष्टावरिष्ट, तो इसकी जो आयु है यानी कि इसकी जो शेल्फ लाइफ है वो दस साल है। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे मानस दोष कितने हैं, जल्दी से देखिए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा मानस दोष आपके कितने हैं, दो है। और जिन्होंने अभी तक चरक संहिता के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, क्योंकि हमने चरक संहिता कंप्लीट कर दी है, तो जरूर उन लेक्चर्स को फॉलो कर लेना। यहां पर बात करेंगे बोटेनिकल नेम ऑफ आंवला की, यहां पर बात होगी। आंवला का वानस्पतिक नाम है Emblica officinalis, Emblica officinalis, Emblica Terminalia, Terminalia emblica. बताइए इसका सही आंसर। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जो आपका बोटेनिकल नेम है किसका, आंवला का, वो क्या है, एम्ब्लिका ऑफिसिनलिस, ठीक है, option number A is the right answer. Next देखेंगे यहाँ पर कैस्टर ऑयल की यहाँ पर बात हो रही है, यानी कि एरंड तेल। देखिए एरंड तेल क्या है, कोस्टर ऑयल क्या है, क्योंकि ये टॉप टेन मैगजीन्स का क्वेश्चन है और आपके एग्जामिनर ने क्वेश्चंस पूछा है, और जितने अदर स्टेट में एग्जाम हुए हैं वहां पर ये टॉप मोस्ट एक्सपेक्टेड के एडिशन में रहा है, ठीक है। कैस्टर ऑयल की यहाँ पर बात हो रही है, क्या ये बात शामक है, पित्त शामक है, कफ शामक है, या फिर कोई नहीं? कैस्टर ऑयल जल्दी से देखिए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बात शामक, ठीक है। जो आपका एरंड तेल है यानी कि कॉस्टर ऑयल है वो आपका बात शामक है, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे थ्री पिलर, देखिए थ्री यानी कि त्रिस्तंभ की यहाँ पर बात हो रही है, क्या ये बात बात पित्त कफ है, फूड स्लीपनेस वर्जिनिटी है, सत्वा सॉल बॉडी है, या फिर सत्वा राज स्तंभ है? बताइए, बताइए जल्दी से। थ्री पिलर यहाँ पर देखिए, देखिए थ्री पिलर आपके कौन कौन से हैं? बात पित्त कफ, याद रख लेना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे which is not included in Panchvidh Kshaya Kalpana, बताइए इसका सही आंसर, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर। क्या ये अर्क कल्पना है, स्वरस कल्पना है, हिम कल्पना है, या फिर फांट कल्पना है? जल्दी से बताइए। Which is not included in Panchvidh Kshaya Kalpana, जल्दी से बताइए। इंक्लूडेड नहीं है, ये याद रखना। देखिए अर्क कल्पना जो है आपकी, ठीक है, अर्क कल्पना जो है वो आपकी पंचविध क्षाय कल्पना में नहीं है, जबकि आपके स्वरस कल्पना हो गया, हिम कल्पना हो गया और आपका फांट कल्पना हो गया, ये सारी की सारी चीजें क्या है, ये आपकी पंचविध क्षाय कल्पना में है, ठीक है, जबकि अर्ध कल्पना नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे आयुर्वेदानुसार रसों की संख्या, क्या ये दो चार छह एक, बताइए। According to Ayurveda how many रस, बताइए जल्दी से, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर फ्रेंड्स, जल्दी से देखिए, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार बार आपके एग्जामिनर ने क्वेश्चंस पूछा है, आप सभी को आना चाहिए। फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा option number C. Clear, option number C छह रस। आयुर्वेदानुसार रसों की संख्या कितनी है? छह है। क्लियर। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे चूर्ण सेवन की सामान्यतः मात्रा है, very important question, what is normal dose of powder intake, बताइए। एक ग्राम, दो ग्राम, छह ग्राम या फिर दस ग्राम, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, जल्दी से फ्रेंड्स। ऑप्शन नंबर सी, चूर्ण सेवन की सामान्यतः मात्रा कितनी है? छह ग्राम, ठीक है। अगर आपने सोचा और सही हुआ तो वेल डन, क्योंकि इसी क्वेश्चंस के आधार पर हमारी अपडेटेड वर्जन सीरीज भी जल्दी आने वाली है, ठीक है। व्हाट्सएप कर लेना। मुख में द्रव्य रखकर चलाए जाने की प्रक्रिया को कहते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। कीपिंग द्रव्य in mouth and rotating the same is known as, क्या होगा? क्या ये गंडूष है, कवल है, आचूषण है या फिर प्रतिसारण है? बताइए जल्दी से। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कवल, ठीक है। मुख में द्रव्य रखकर चलाए जाने की जो प्रक्रिया है उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कवल कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सर्जरी के जनक कौन है? फादर ऑफ सर्जरी इज, क्या ये चरक, सुश्रुत, हिपोक्रेट्स या फिर डार्विन? जल्दी से बताइए, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर। देखिए ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा, ठीक है, यानी कि सुश्रुत, जो आपके सर्जरी के जनक हैं सुश्रुत हैं, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, आयुर्वेद में पंचकर्म क्या है? जल्दी से देखिए, what is panchakarma in Ayurveda, very important. क्या ये प्रोसेस ऑफ बॉडी क्लीनिंग है, मसाज प्रोसेस ऑफ बॉडी है, योगा प्रोसेस है, या फिर five main process after wake up in the morning है? बताइए। शरीर शुद्धि की प्रक्रियाएं हैं, शरीर की मालिश की प्रक्रियाएं हैं, योगिक क्रियाएं हैं, सुबह उठकर की जाने वाली पांच प्रमुख प्रक्रियाएं हैं। बताइए, बताइए इसका सही आंसर क्या होगा? फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी कि शरीर शुद्धि की प्रक्रियाएं हैं, ठीक है, जो आपके पंचकर्मा इन आयुर्वेदा है, ठीक है, वो आपके प्रोसेस ऑफ बॉडी क्लीनिंग है, ठीक है, शरीर शुद्धि की प्रक्रियाएं, ठीक है, उसी को हम क्या कहते हैं, पंचकर्मा इन आयुर्वेदा। क्लियर है? और ये क्वेश्चंस भी काफी हाईलाइटेड है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है best single drugs for प्रमेह। बताइए प्रमेह में सर्वश्रेष्ठ एकल औषधियां हैं, क्या ये आंवला हल्दी है, गिलोय घृत है, तर्क दुग्ध है, या फिर दुग्ध विकार है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आंवला टर्मरिक है, गिलोय घृत है, बटर मिल्क है, ठीक है, या फिर मिल्क विकार है। जल्दी से बताइए, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि आंवला हल्दी। फ्रेंड्स प्रमेह में सर्वश्रेष्ठ जो एकल औषधियां हैं, ठीक है, बेस्ट सिंगल ड्रग्स ऑफ प्रमेह, उसमें आपकी आंवला और हल्दी है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलेंगे। आयुर्वेद के अनुसार कितनी दिशाएं हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बताइए कितनी है जी? दो है, चार है, छह है, या फिर दस है? क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है, याद रख लेना, according to Ayurveda how many directions are there, कितनी है जी? जल्दी से देखिए क्वेश्चन नंबर डी। अगर आपने क्वेश्चन नंबर सी सोचा है तो आपका क्वेश्चन बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स ने अभी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं अदर स्टेट में भी, ठीक है, और HAMIRPUR बोर्ड तो आपके एग्जाम में डालता है क्वेश्चंस अपडेटेड वर्जन में, मॉडिफाइड तरीके से, ठीक है, तो वहां पर स्टूडेंट्स ने भी छह कर दिया था, छह नहीं होगा, दस आपका इसका सही आंसर होगा। क्लियर? नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है शरीर में कितनी धातुएं होती हैं, how many metals are there in the body, तीन, पांच, सात या फिर नौ। जल्दी से देखिए इसका सही आंसर, जल्दी से फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि सात। क्लियर? अगर आपने सात सोचा और सही हुआ तो वेल डन। फ्रेंड्स अगर आयुर्वेदिक से रिलेटेड कहीं पे भी प्रॉब्लम आ रही है, नहीं पता लग रहा है टॉपिक सब टॉपिक्स, तो जल्दी से व्हाट्सएप कर लेना। हाउ मैनी फिजिकल डिफेक्ट्स, बताइए शारीरिक दोष कितने हैं, तीन, पांच, सात या फिर नौ। जल्दी से बताइए इसका सही आंसर, जल्दी से। फ्रेंड्स शारीरिक दोष की जब भी बात होगी याद रखना तीन दोष। क्लियर? यहां पर बात हो रही थी फिजिकल डिफेक्ट्स की, ठीक है, कितने हैं, तीन है आपके। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर सुश्रुत ने त्वचा की कितनी परतें बताई हैं, ये काफी इंपॉर्टेंट है, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, बताइए according to Sushruta how many layers of skin, तीन, पांच, सात या फिर नौ। जल्दी से देखिए इसका सही आंसर, जल्दी से।
फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सात। सात लेयर किसने बताई है? सुश्रुत ने बताई है। किसकी सात लेयर? स्किन की सात लेयर, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक मतानुसार अस्थियों की संख्या है। According to modern view how many bones are there? 360, 300, 206 या फिर नन, इनमें से कोई नहीं। जल्दी से देखिए, जल्दी से देखिए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 206, ठीक है। According to modern view how many bones are there? 206, clear. Next देखिए यहां पर, स्त्रियों में पुरुषों की अपेक्षा कितनी पेशियां अधिक हैं? Important, how many muscles are more in women compare to man? 10, 20, 30 या फिर कोई नहीं। जल्दी से देखिए 20, ठीक है। स्त्रियों में पुरुषों की अपेक्षा कितनी पेशियां अधिक होती हैं? 20 पेशियां यानी कि 20 मसल्स ज्यादा होती हैं, ठीक है, as comparison to man. Clear. Next यहां पर देखेंगे नंबर ऑफ मर्मा है, मर्मों की संख्या कितनी है? देखिए ये जो क्वेश्चंस है अभी टॉप टेन मैगजीन्स के साथ साथ आपके छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ के एग्जाम में, राजस्थान के एग्जाम में और हरियाणा के आयुर्वेदिक के एग्जाम में बार बार रिपीट हुआ है और उसी के बेस के ऊपर आपके HAMIRPUR बोर्ड ने भी ये क्वेश्चंस डाले हैं। तो ऐसे बहुत सारे सेगमेंट क्वेश्चंस होते हैं, एडिशंस प्लस क्वेश्चंस होते हैं, जिनके चांसेस जो हैं वो आपके हंड्रेड परसेंट रहते हैं आपके आयुर्वेदिक के एग्जाम में आने के। तो अगर ये क्वेश्चंस आपके पास नहीं है तो जल्दी से व्हाट्सएप कर लेना, क्योंकि हो सकता है कि आपका व्हाट्सएप किया हुआ आपको यहाँ पर गवर्नमेंट पोस्ट दिला दे, ठीक है। जल्दी से बताइए मर्मों की संख्या कितनी है, जल्दी से देखिए फ्रेंड्स 107 है, याद रख लेना, ठीक है। मर्मों की संख्या की जब भी बात होगी 107, 107, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर टाइप्स ऑफ बात की बात हो रही है, बात के भेद कितने हैं, ठीक है, एक है, तीन है, पांच है या फिर सात है। जल्दी से देखिए, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर। फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि पांच, ठीक है। बात के जो भेद है यानी कि टाइप्स ऑफ बात की यहाँ पर बात हो रही है तो आपके कितने हैं, पांच हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर बेस्ट मेमोरी एनहेंसर यानी कि बुद्धिवर्धक है, ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है सर्वश्रेष्ठ बुद्धिवर्धक है। क्या ये शंख पुष्पी है, ब्राह्मी है, बचा है या फिर संभाषा है? जल्दी से देखिए इसका सही आंसर, जल्दी से फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि संभाषा, ठीक है। अगर आपने सोचा और सही हुआ तो वेल डन। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे त्रिफला क्या है, क्या ये आंवला विभीतक शुंठी है या फिर आंवला हरड़ घृत कुमारी है, शुंठी मरीच पिपली है, हरित की बहेड़ा या फिर आंवला है? जल्दी से बताइए क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है त्रिफला की। जल्दी से देखिए इसका सही आंसर। देखिए त्रिफला की जब भी बात होती है आपको क्लियर है कि हरित की, बहेड़ा और आंवला, ठीक है, दैट इज मीन त्रिफला। यहाँ पर बात हो रही थी त्रिफला की, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे अष्ट वर्ग में द्रव्य नहीं है। इंपॉर्टेंट है question, which is not eight class द्रव्य, ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका सही आंसर क्या होगा? महामेदा, जीवक, रिद्धि या फिर कंकोल। जल्दी से देखिए इसका सही answer, which is not eight class द्रव्य, अष्ट वर्ग द्रव्य, ठीक है, इज नॉट की यहाँ पर बात हो रही है, ठीक है, ये भी फोकस किया करें। देखिए कंकोल जो है वो आपका अष्ट वर्ग द्रव्य नहीं है, जबकि आपके महामेदा हो गया, जीवक हो गया, रिद्धि हो गया, ये आपके क्या है, ये आपके सारे आपके अष्ट वर्ग द्रव्य है, जबकि आपका कंकोल नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे अष्टावरिष्ट की सामान्यतः मात्रा है, यहाँ पर देखिए what is the normal dose of अष्टावरिष्ट, कितनी है? 12 से 24 एम एल, 2 से 5 एम एल, 30 से 50 एम एल या फिर आधा कप। जल्दी से देखिए, देखिए यहाँ पर अष्टावरिष्ट की जो आपकी नॉर्मल डोज की यहाँ पर बात हो रही है, इसका सही आंसर होगा 12 से 24 एम एल जो आपकी अष्टावरिष्ट की नॉर्मल डोज है, ठीक है, 12 से 24 एम एल, ये याद रख लेना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे पिपली का वानस्पतिक, वानस्पतिक नाम यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है, यानी कि what is the botanical name of pippali, क्या ये पीपर लोंगम है, पीपर चावा है, पीपर ऑफिशिनलिस है या फिर पीपर इंडिका है? जल्दी से बताइए इसका सही आंसर, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर क्या होगा। देखिए पिपली का वानस्पतिक नाम जो है वो आपका पीपर लोंगम है, याद रख लेना क्वेश्चंस को, क्योंकि ये क्वेश्चंस भी एग्जामिनर ने पूछे हैं बार बार अदर स्टेट में भी, ठीक है। और HAMIRPUR बोर्ड, और आपको मैं एक चीज यहाँ पर क्लियर करवा देता हूँ कि HP GK HUB का हेडक्वार्टर भी HAMIRPUR में है, ठीक है। ऑनलाइन यहाँ पर आपको पूरी की पूरी प्रिपरेशन करवाई जाती है। अगर आप स्टूडियो नहीं आ सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने घर पे बैठ के तैयारी कर सकते हैं इस एग्जाम को लेकर, ठीक है। कंप्लीट एडिशंस आपको इसमें मिलते हैं। देखिए नेक्स्ट देखिए वत्सनाभ का प्रतिविष है, जल्दी से बताइए, फिटकरी, टंकण, गोदंती या फिर चूना, जल्दी से देखिए यहाँ पर बात हो रही है एंटीडोट ऑफ वत्सनाभ, जल्दी से एंटीडोट याद रखो, एंटीडोट यानी कि बोरेक्स। अगर आपने एलम यहाँ पर सोचा है तो माय डियर आपका क्वेश्चन गलत है, ठीक है, फिटकरी नहीं होगा, इसका सही आंसर है बोरेक्स, ठीक है। एंटीडोट ऑफ वत्सनाभ, द राइट आंसर इज टंकण यानी कि बोरेक्स, क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन है, next question thorny fruits are, देखिए कांटेदार जो फल होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, क्या ये कंटकारी है, जम्बू है, गोक्षुर है या फिर अमलतास है? जल्दी से बताइए। थॉर्नी फ्रूट्स आर, कांटेदार फल होते हैं, जल्दी से बताइए, गोक्षुर, ठीक है, option number C is the right answer. Next यहाँ पर देखेंगे भस्म परीक्षा का प्रकार नहीं है, important questions, which is not the type of ash examinations, भस्म परीक्षा का प्रकार नहीं है। जल्दी से देखिए इसका सही आंसर, बारितर, अपुनर्भव, निरुत्थ या फिर लोहितीकरण, जल्दी से बताइए। यहाँ पर बात हो रही है भस्म परीक्षा का प्रकार नहीं है, जल्दी से देखिए, लोहितीकरण जो है वो आपका भस्म परीक्षा का प्रकार नहीं है, जबकि आपके, ठीक है, बारितर, अपुनर्भव, निरुद्ध, ये क्या है आपके, ये सारे के सारे क्या है, ये आपके भस्म परीक्षा के प्रकार हैं, जबकि लोहितीकरण नहीं है। क्लियर। नेक्स्ट यहां पर देखेंगे, next question, instrument used for perspiration is, बताइए जल्दी से, पर्सपिरेशन इज संवेदन के लिए प्रयुक्त होने वाला यंत्र है, क्या ये सैंड इंस्ट्रूमेंट है, पतन इंस्ट्रूमेंट है, डोला इंस्ट्रूमेंट है, या फिर कच्छप ये इंस्ट्रूमेंट है? बताइए जल्दी से, जल्दी से देखिए यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है इंस्ट्रूमेंट यूज फॉर पर्सपिरेशंस। जल्दी से देख लेना इस क्वेश्चन को, इंपॉर्टेंट है, और इसका सही आंसर होगा डोला इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, स्वेदन के लिए प्रयुक्त होने वाला यंत्र जो है वो आपका, वो आपका है डोला इंस्ट्रूमेंट। ठीक है, यानी कि इसको हम हिंदी में डोला भी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, गजपुट में उपलों की संख्या है, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर बात हो रही है how many cow डंग। ठीक है, गजपुट में उपलों की संख्या कितनी है जी? इसका सही आंसर होगा एक हजार। क्लियर। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे, नेक्स्ट है यहाँ पे कूपी पक्व केमिकल इज, बताइए कूपी पक्व केमिकल इज क्या है जी? क्या ये कज्जली है, च्यवनप्राश है, रस सिंदूर है, या फिर अमलकी केमिकल है? बताइए जल्दी से, जल्दी से देखिए, कूपी पक्व केमिकल इज, जल्दी से देखिए। The right answer is option number C, यानी कि रस सिंदूर। ठीक है, जो आपका कूपी पक्व केमिकल है वो क्या है आपका? रस सिंदूर है। ठीक है, नेक्स्ट यहां पर देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है सल्फर इज, गंधक क्या है? क्या ये महारस है, उपरस है, साधारण रस है, या फिर स्वरस है? जल्दी से देखिए, सल्फर की यहाँ पर बात हो रही है, सल्फर क्या है जी? देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि उपरस। क्लियर, अगर आपने सोचा और सही हो तो वेल डन। नेक्स्ट है यहाँ पर what is the chemical formula for gold, स्वर्ण गोल्ड का केमिकल फॉर्मूला है, जल्दी से बताइए, जल्दी से देखिए इसका सही answer option number B. Friends, ये जितने भी केमिकल टाइप फॉर्मूलाज क्वेश्चंस हैं, डेफिनेट एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में एग्जामिनर जरूर पूछता है। ठीक है, ऐसे बहुत रेयर चांसेस है कि नहीं पूछेगा, बट मैक्सिमम पूछ लेता है। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है रोगी पत्र, जो आपका रोगी पत्र होता है, ठीक है, उसमें जो बीडी का अर्थ है वो क्या चीज है? जो आपका प्रेस्क्रिप्शन है, ठीक है, जो भी आपको डॉक्टर सलाह देता है, ठीक है, वो क्या है? बीडी का मतलब क्या हुआ? क्या ये दिन में एक बार है, दिन में दो बार है, दिन में तीन बार है, या फिर जरूरत होने पर है? बताइए। और ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, अगर आप आयुर्वेदिक की तैयारी कर रहे हैं तो, ठीक है। अगर ये क्वेश्चन गलत हो रहा है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है फिर, ठीक है। बताइए, देखिए इसका सही आंसर होगा बीडी, यानी कि दिन में दो बार देना है, ठीक है। दिन में उस, उस दवाई का, उस खुराक का कितनी बार सेवन करना है? दो बार करना है, दिन में दो बार, ठीक है। बीडी का इसका मतलब होता है, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे what is the normal blood pressure of human, सभी को क्लियर होगा, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, 120 80, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे जिप्सम क्या है जी, क्या ये बोरैक्स है, गोदांती है, शंख है या फिर शिलाजीत है? जिप्सम क्या है जी बताइए फ्रेंड्स, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि गोदांती। क्लियर। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे ब्लू ब्यूट्रियोल क्या है जी बताइए, नीला थोथा क्या है, क्या ये जिंक सल्फेट है, आयरन सल्फेट है, कॉपर सल्फेट है या फिर कोई नहीं? जल्दी से बताइए, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर, जल्दी से, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर सी यानी कि इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है, यानी कि कॉपर सल्फेट, ठीक है, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आपका जो ब्लू विट्रियोल है वो आपका क्या है, कॉपर सल्फेट, ठीक है, option number C is the right answer. Next यहां पर देखेंगे कलर ऑफ मरकरी ऐश, जो आपका अभ्रक है, जो भस्म है, ठीक है, जो आपका मरकरी ऐश है वो क्या है, क्या ये रेड है, ब्लैक है, ब्राउन है या फिर व्हाइट है? जल्दी से देखिए, colour of mercury ash, the right answer is option number A यानी कि रेड। क्लियर। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर द नेक्स्ट क्वेश्चन है the main constituent of health improving Arogyavardhini Bati is, तो उसमें आपका क्या है, क्या ये चित्रक है, पिपली है, कुटकी है या फिर आमलकी है, बताइए। क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है आरोग्यवर्धिनी के जो बटी का जो मुख्य घटक है वो क्या है, क्या वो चित्रक है, पिपली है, कुटकी है या फिर आमलकी है, बताइए। देखिए वो आपका कुटकी है, ठीक है। The main constituent of health improving Arogyavardhini, the right answer is kutki. Clear. Next यहां पर देखेंगे द नेक्स्ट क्वेश्चन है संजीवनी बटी का भावना द्रव्य है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, what is the Bhavana substance of Sanjeevani Vati, क्या ये त्रिफला है, गिलोय स्वरस है, गौमूत्र है या फिर भल्लातक है, बताइए जल्दी से देखिए इसका सही answer. The right answer is option number C यानी कि गौमूत्र। फ्रेंड्स संजीवनी बटी का जो भावना द्रव्य है, ठीक है, यानी कि भावना भावना substances of Sanjeevani Vati, the right answer is gaumutra. Clear. Next यहां पर देखेंगे द नेक्स्ट क्वेश्चन है कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ च्यवनप्राश इज, देखिए च्यवनप्राश का जो घटक है वो क्या है, क्या ये रासना है, चिरायता है, काकनासा है या फिर शिलाजीत है, जल्दी से देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि काकनासा। फ्रेंड्स कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ च्यवनप्राश की जब भी बात होगी यानी कि घटक की बात होगी काकनासा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट यहां पर देखेंगे what is the ratio of kalka, ये काफी इंपॉर्टेंट है, यानी कि यहां पर बात हो रही है स्नेह कल्प, कल्पना में कल्क स्नेह जल का अनुपात, बताइए। One is to four is to sixteen, one is to four is to four, one is to Four one is to one is to one. बताइए, क्योंकि यहाँ पर बात हो रही है अनुपात की। स्नेह कल्पना में कल्क, स्नेह जल का अनुपात कितना है जी? देखिए आपका सही आंसर होगा one is to four is to sixteen. ये याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चंस, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देख लेंगे। नेक्स्ट है यहाँ पे सुदर्शन चूर्ण का मुख्य घटक है। Main constituent of Sudarshan churna is पटोल, बासा, चिरायता या फिर सुदर्शन। बताइए सुदर्शन चूर्ण का मुख्य घटक बताइए। ऑप्शन नंबर सी यानी कि चिरायता। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है फ्रेंड्स। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे रसाजन इज गॉट फ्रॉम। बताइए रसाजन इज गॉट फ्रॉम चट्टानों और खानों से, हिरण के सींग से, दारू हिद्रा से या फिर समुद्र जल से। कहां से प्राप्त होता है? जल्दी से बताइए, जल्दी से, जल्दी से बताइए रसाजन कहां से प्राप्त होता है? सभी को आना चाहिए। दारू हरिद्रा से, ठीक है, दारू हरिद्रा से आपका रसाजन जो है वो प्राप्त होता है। क्लियर। नेक्स्ट यहां पर देखेंगे कौन सी शास्त्रीय कल्पनाएं मधुमेह रोगी को नहीं दी जा सकती हैं? जल्दी से बताइए। विच क्लासिकल मेडिसिन यानी कि शास्त्रीय कल्पनाएं, ठीक है, are not given to diabetic patient. जल्दी से अभिपित्तकर चूर्णा, सितोपलादि चूर्णा, च्यवनप्राश, अवलेह या फिर सभी नहीं दी जा सकती, यानी कि कोई भी नहीं दी जा सकती। बताइए फ्रेंड्स, इनमें से कोई भी नहीं दी जा सकती, ठीक है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। नेक्स्ट यहां पर देखेंगे सीतोपलादी में नहीं होता है। जल्दी से बताइए what is not present in sitopaladi? Borax, sugar, pippali या फिर सिनेमन। बताइए टंकन, चीनी, पिपली या फिर दालचीनी। जल्दी से देखिए उसमें आपका बोरेक्स नहीं होता है, ठीक है। सीतोपलादी में आपका बोरेक्स नहीं होता है, जबकि आपकी शुगर, पिपली और सिनेमन इसमें आपके आपके सीतोपलादी में प्रेजेंट रहते हैं। क्लियर। नेक्स्ट यहां पर देखेंगे हस्तिदंत सामान्यतः किस कल्पना में प्रयोज्य है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। देखिए हस्तिदंत is commonly useful in the imaginations of क्वथ, कल्क, स्वरस या फिर मासी। बताइए। देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि स्वरस। फ्रेंड्स अगर अभी भी कहीं पे भी डाउट्स आ रहा है, कहीं पे भी लग रहा है कि एक्सपर्ट्स की राय आपके लिए जरूरी है, जो इस एग्जाम से जुड़े हुए हैं, जो इस फील्ड से जुड़े हुए हैं, जिनके पास सात सालों का अनुभव है आयुर्वेदिक के क्वेश्चंस के लिए, जीके एडिशंस के लिए, तो उनसे एक बार आप व्हाट्सएप पे बात कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे प्राणीज वर्ग में नहीं आता है। जल्दी से देखिए प्राणीज वर्ग में आपका राव नहीं आता है, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है ये। क्लियर। अगर अभी भी, अब आपको करना क्या है, व्हाट्सएप करिए, कहीं पे भी डाउट्स आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे ही आपके सामने ये नंबर है, ठीक है। ये सीरीज आपकी रुकेगी नहीं आपके एग्जाम तक। तो चैनल पर पहली बार तो।